आप देख रहे हैं Jai Bharat Tv.
पांच राज्यों के जो नतीजे सामने आए हैं उससे कांग्रेस के दूसरे प्रदेशों में मौजूद जो संगठन है वो क्या सबक ले रहा है। उत्तराखंड की हम बात कर रहे हैं, उत्तराखंड से तमाम नेताओं की ड्यूटी पांचों राज्यों में लगाई गई थी। चुनाव जिस तरीके से लड़ा जा रहा था उसके विपरीत रिजल्ट आए। कांग्रेस संगठन क्या सोच रहा है, वरिष्ठ नेताओं के कुछ अपने तरह के बयान आ रहे हैं। जिस तरह से बीजेपी ने इसको सनातन वर्सेस अस्सी बनाम बीस का जो नैरेटिव सेट कर दिया, लोकसभा चुनाव में क्या कुछ होने वाला है, बातचीत के लिए हमारे साथ उत्तराखंड कांग्रेस की मुख्य प्रवक्ता हैं गरिमा मेहरा दसौनी। मैम, रिजल्ट तो आप लोग कुछ और सोच के बैठे थे लेकिन ऐसा हुआ नहीं, आप लोगों की भी ड्यूटियां लगी थी, क्या देखा था आपने उस समय फील्ड में, नतीजे तो कुछ और ही आए।
नहीं देखिए, जिस तरह की सरकार हमारी छत्तीसगढ़ में चल रही थी और जो औरा एक मुख्यमंत्री के रूप में आदरणीय भूपेश बघेल जी का था, जितनी जनहितकारी कल्याणकारी योजनाएं उन्होंने शुरू की थी, तो ऐसा लग रहा था कि शत प्रतिशत हम रिपीट कर रहे हैं। और हमें ही क्यों, आप एग्जिट पोल्स देखिए ना, एग्जिट पोल में एक तरफा कांग्रेस को छत्तीसगढ़ में पुनर्वापसी दिखाई जा रही थी। राजस्थान और मध्य प्रदेश में कांटे की टक्कर हमें दिखाई जा रही थी। तो कहीं ना कहीं जो जनादेश आया है वो शॉकिंग है, डेफिनेटली हतप्रभ करने वाला है, निराशाजनक है, लेकिन हताश हम कतई नहीं हैं। हम आ, क्योंकि राजनीति के क्षेत्र में हैं और ये part and parcel of life है, कोई दल जीतता है कोई हारता है। हम हिमाचल जीते, हम कर्नाटक जीते, और अभी हमारी आस अभी भी बाकी है कि जो गुलदस्ते स्वरूप हमारा पूरा देश है वो समझेगा इस बात को कि इस देश को एकजुट रखने का यदि साहस और समर्थ किसी में है तो वो कांग्रेस पार्टी में है, क्योंकि विभिन्नताओं वाला देश है। यहाँ बहुत आसान नहीं होगा उस एजेंडे के साथ चलना जिस एजेंडे के साथ भाजपा आगे बढ़ रही है। निश्चित तौर पर झूठ की, प्रपंच की, आडंबर की और कहीं ना कहीं खैरात की ये घोषणाएं थीं। और चुनाव आयोग का भी इसमें बहुत बड़ा रोल है कि वो आंख बंद करके और चुप्पी साध कर बैठा रहा जब खाते में आचार संहिता लागू होने के बावजूद लाडली बहना योजना के तहत लोगों के खाते में, माताओं बहनों के खाते में दो दो हज़ार रुपये डाले जा रहे थे, एक चुनावी पुलाव की तरह परोसे जा रहे थे। और तो और आप देखिए कि भाजपा को इस स्तर पर जाना पड़ा कि मध्य प्रदेश की जनता को साढ़े चार सौ का सिलेंडर ऑफर करना पड़ा। अगर आप मध्य प्रदेश की जनता को साढ़े चार सौ का सिलेंडर ऑफर कर रहे हैं तो बाकी देश की जनता ने क्या आपकी भैंस चुराई है? क्या बाकी देश की जनता को क्यों नहीं ऑफर कर रहे हैं फिर आप साढ़े चार सौ का सिलेंडर? तो कहीं ना कहीं पैर से, पैरों के नीचे से ज़मीन तो सरकी थी भाजपा की, क्योंकि हमारा मैनेजमेंट बहुत अच्छा था, बहुत आक्रामक ढंग से कांग्रेस चुनाव लड़ी। हमारा कार्यकर्ता बहुत जोश में दिखाई पड़ा। लेकिन हार और जीत, जैसा कि मैंने कहा कि सिक्के के दो पहलू की तरह हैं। तेलंगाना की जनता को शत शत नमन है, धन्यवाद है कि उन्होंने कांग्रेस की लाज बचाई है। लेकिन आगे भी जो चुनाव होने वाले हैं उसमें हमें बहुत आस है कि जनता आज नहीं तो कल भाजपा के झूठ को समझेगी, भाजपा की इस तुष्टीकरण की राजनीति को समझेगी, बंटवारे की राजनीति को समझेगी। और जिस तरह की सत्ता की हनक जो उत्तराखंड में आप मंत्रियों और विधायकों में देख रहे हैं, वही पूरे देश में हाल है। तो कहीं ना कहीं ये सोचने पर मजबूर कर दिया इन चुनावों ने कि क्या बेरोजगारी, क्या महंगाई, क्या भ्रष्टाचार, क्या महिलाओं पर हो रहे अपराध, क्या किसानों की दुर्दशा, ये सब अब मुद्दे रह ही नहीं गए हैं। मुद्दे सिर्फ और सिर्फ तुष्टीकरण के और समाज को बांटने वाले मुद्दे उठाने होंगे राजनीतिक दलों को। विकास कोई मुद्दा नहीं रह गया है, क्योंकि यहाँ आप देख लीजिए सात सालों से डबल इंजन की सरकार है, एक हाई रेफर सेंटर हॉस्पिटल यहाँ स्थापित नहीं हुआ, एक कोई ऐसा स्कूल यहाँ स्थापित नहीं हुआ जिससे यहाँ विकास के आयाम जिसको गढ़े जाने की इबारत लिखी जाती। और यहाँ लगातार आपदा आती रही, उसमें हमने देखा किस तरह से हिला हवाली हुई। यहाँ महिलाओं के साथ दुष्कर्म और हत्याएं होती रही, हमने देखा कि सरकार किसी तरह से कंबल डालती रही। यहाँ युवाओं पर लाठीचार्ज हुआ उत्तराखंड में, हम तब भी देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं वोटर शांत है। वोटर को भांप पाने में वो तमाम एजेंसियां जिन्होंने एग्जिट पोल रिलीज किया वो भी नाकाम रहे, तो कांग्रेस की क्या बिजात थी।
आपने मुद्दों की बात बोली मैम, ये मुद्दे तो जो आपने गिनाए वो नज़र सभी को आ रहे थे। गिरिराज सिंह का ट्वीट आया जैसे ही पांच राज्यों के नतीजे आए, उन्होंने कहा सनातन है, सनातन था, सनातन रहेगा, यानी कि बीजेपी सनातन को एजेंडा बना रही थी। आपके वरिष्ठ नेता हैं हरीश रावत जी, उन्होंने भी कहा कि हम सहिष्णु हैं, कांग्रेस उस बात को समझती है, लेकिन हम समझा नहीं पा रहे हैं लोगों को जिस सनातन की लोग दूसरे लोग बात कर रहे हैं, असल में वो सनातन कांग्रेस ने सिरोधार्य किया है। क्या यहाँ पर फेल हुई कांग्रेस?
नहीं, हो सकता है कि हम उसको कन्वे ना कर पा रहे हों, पर माननीय रावत जी ने जो बात कही उस वो अक्षरशः मैं उस बात से सहमत हूँ कि असली सनातन वो है जो क्षमादान देता है, असली सनातन वो है जो लिबरल है, जो अपने धर्म की तो सम्मान करता ही है लेकिन दूसरे धर्मों धर्मों की भी इज्जत करता है, उसको भी आ, अच्छी दृष्टि से देखता है। तो सनातन का अर्थ कभी भी श्राप देना नहीं होता, सनातन का अर्थ ये नहीं होता कि हम दूसरों का अपमान करें। तो उस सनातन का तो पूरी तरह से अगर आत्मसात किसी ने किया है तो वो कांग्रेस पार्टी ने किया है। और गिरिराज सिंह जी से कहना चाहती हूँ कि सनातन देश के अंदर दो हज़ार चौदह के बाद नहीं आया। कुछ लोगों को और ख़ास करके अंधभक्तों को ये गलतफहमी हो गई है कि दो हज़ार चौदह के बाद ही देश के अंदर हिंदू धर्म पनपा है या पल्लवित पुष्पित हुआ है। हम तो पैदाइशी सनातनी थे, कल भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। भाजपा आए और जाए, इतने सारे देशों ने आक्रमण किया हमारे देश के ऊपर, वो सनातन को ख़त्म नहीं कर पाए। और कहीं ना कहीं आप देखिए ये लड़ाई जो है ये अट्ठारह वर्सेस अस्सी की की जा रही है। अट्ठारह प्रतिशत अल्पसंख्यक हैं देश के अंदर और अस्सी प्रतिशत हिंदुओं को ये कहा जा रहा है कि इन अट्ठारह प्रतिशत लोगों से आपको खतरा है या आपके धर्म के लिए खतरा है। तो ये तो लॉजिकल सोचने वाली बात है। वही लोग भाजपा में आस्था रख रहे हैं या भाजपा को वोट कर रहे हैं। आ, मुझे लग रहा है कि जिनका जो लॉजिकली नहीं सोच पा रहे हैं कि भाजपा सिर्फ धर्म और सेना की आड़ में राजनीति कर रही है, विकास से दूर दूर तक मतलब नहीं है, महिलाओं की अस्मिता से दूर दूर तक मतलब नहीं है, देश के अन्नदाताओं से कोई मतलब नहीं है, देश के बेरोजगारों से कोई मतलब नहीं है। बेरोजगारी का आंकड़ा आप देखिए पचास सालों का टूट गया। और जो वादे दावे इन्होंने दो हज़ार चौदह से लेकर आज तक किए देशवासियों से, एक पर भी ये खरे नहीं उतरे। इन्होंने कहा हम काला धन वापस ले आएंगे, इन्होंने कहा हम सौ स्मार्ट सिटी बना देंगे, इन्होंने कहा हवाई चप्पल वाला हवाई जहाज में बैठेगा, इन्होंने कहा किसानों की आय हम दोगुनी कर देंगे। तो आप बताइए, ऐसे कई वादे हैं, दो करोड़ नौकरियों के वादे हैं, पंद्रह पंद्रह लाख के वादे हैं और कई कई ऐसे वादे किए गए हैं जो आज तक धरातल पर नहीं उतरे। इनकी झूठ की दुकान चल रही है, लेकिन हमारी भी आज नहीं तो कल मोहब्बत की दुकान चलेगी ज़रूर, इसलिए क्योंकि रात कितनी भी लंबी हो सवेरा होता ज़रूर है।
सवेरा होता जरूर है। इंडिया गठबंधन की बैठक भी होनी है, चर्चाएं बहुत चल रही हैं, ममता बनर्जी आएंगी नहीं आएंगी, अखिलेश यादव जाएंगे नहीं जाएंगे, क्या होने वाला है इंडिया गठबंधन में? क्योंकि कांग्रेस वहां लड़ रही थी, अकेले लड़ रही थी। कांग्रेस को पता है जो वोट शेयर कांग्रेस को मिला है वो भी अपने आप में बहुत कुछ कहानी कह रहा है। तो कांग्रेस ये मान रही है कि लड़ाई अब भाजपा बनाम कांग्रेस ही होने वाली है क्या दो हज़ार चौबीस में भी? इंडिया गठबंधन को लेकर आप लोग क्या सोच रहे हैं? आप
नहीं देखिए, मोर the merrier कहा जाता है। अगर लोग आएंगे, शामिल होंगे, ये जो गठबंधन है ये लाइक माइंडेड पार्टीज़ का है। ऐसा नहीं है कि इस गठबंधन के अंदर जो दल हैं उनके अपने मतभेद नहीं हैं, अपने मतभेद भी हैं। बात सिर्फ समन्वय बैठाने की है कि हम किस हद तक समन्वय उनके संग बैठा पाते हैं। जितने लोग आएंगे उनका welcome है, जो नहीं आ पाएंगे तो कांग्रेस तो देश की सबसे पुरानी पार्टी है, चुनौतियों को पार पाना हमें आता है, आज़ादी के आंदोलन में हमारे नेताओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ऐसे में जो आने वाली चुनौती है उस पर भी कार्यकर्ता पूरा एकजुटता के साथ खड़ा है। संघर्ष करने की हमें आदत है, ये नहीं है कि हमको सत्ता मिली तो हम संघर्ष करना भूल गए हैं। हम डेफिनेटली आगे भी संघर्ष करेंगे, लेकिन ये सोचनीय विषय है कि आज देश जिस चुनौतीपूर्ण समय से गुजर रहा है, आज आयोग जो हैं वो कठपुतली बन गए हैं, आज ई डी, सी बी आई, सब तरह की एजेंसियां जो हैं वो केंद्र सरकार की तोता बन गई हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आज संघर्ष करे जाने की ज़रूरत है। संविधान को और लोकतंत्र को जिंदा अगर रखना है देश के अंदर, क्योंकि जो हम देख रहे हैं वो एक तानाशाही रवैया हम देख रहे हैं। दो लोगों की राजनीति के पटल पर चल रही है और दो लोगों की आर्थिक स्तर पर चल रही है। तो कहीं ना कहीं इन जोड़ियों को समाप्त करना पड़ेगा जो मुट्ठी भर लोगों के हाथ में पूरे देश की पूंजी जाते हुए दिखाई पड़ रही है। जो अर्थव्यवस्था है वो सिमट रही है कुछ कुछ एक लोगों के, चंद लोगों के हाथ में। उसके बाइफर्केशन की ज़रूरत है। उसके लिए भी आकलन होना ज़रूरी है कि किसका समाज में कितना प्रतिनिधित्व है। और डेफिनेटली मुझे लगता है कि देश आज नहीं तो कल ज़रूर चेतेगा। जनता जनार्दन होती है, उसका जो भी जनादेश है वो पहले भी हमें शिरोधार्य था, आज भी शिरोधार्य है। हम जनहित के मुद्दे उठाने बंद नहीं करेंगे, हम कल्याणकारी योजनाओं को बंद नहीं करेंगे। जहाँ जहाँ हमारी सरकारें आई हम अपने वादों पर खरे उतरे हैं, चाहे वो ओ पी एस की बात हो, चाहे वो सिलेंडर की बात हो, चाहे किसानों से किए गए वायदे की बात हो, चाहे स्वास्थ्य बीमा की बात हो। और आप देखिए कि कितनी खूबसूरत सरकारें वहाँ चल रही हैं, जहाँ जहाँ कांग्रेस की सरकार स्थापित हो रही है। मुझे लगता है ये दुर्भाग्य है उस जनता का जिसने कांग्रेस को न चुनकर एक ऐसे दल को सुना चुना है जो सिर्फ गाल बजाना जानते हैं, जो सिर्फ चुनावी वादे करने जानते हैं और बाद में पाँच सालों के लिए जनता को दूध में से मक्खी की तरह बाहर निकाल देते हैं। यहाँ उत्तराखंड के उदाहरण के तौर पर आपको बताऊँ, यहाँ सड़क दुर्घटनाएँ हुई, यहाँ डेंगू का प्रकोप हुआ, यहाँ लोग त्राहिमाम करते रहे सड़कों के बदहाली पर, लेकिन सरकार के कानों में जू नहीं रहेंगी। और आज जब पूंजीपतियों ने और उद्योगपतियों ने प्रदेश के अंदर आना है इन्वेस्टर समिट के लिए, तो पूरे प्रदेश को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। तो ये आम जनता की और गरीबों की सरकार नहीं है, ये इंडस्ट्रियलिस्ट की, पूंजीपतियों की सरकार है जो सिर्फ और सिर्फ उनका रेड कारपेट welcome जानती है। आम जनता जाए भाड़ में।
बहुत शुक्रिया।
बहुत धन्यवाद।
तो ये थी गरिमा मेहरा दसौनी, उत्तराखंड कांग्रेस की मुख्य प्रवक्ता। कांग्रेस पांच राज्यों से सबक ले रही है। इनका कहना है कांग्रेस का कि जो अस्सी बनाम बीस की जो लड़ाई हुई है, जो नैरेटिव सेट किया गया पांचों राज्यों में, उसको तोड़ना है। और हरीश रावत का तो एक बयान आया जो चर्चाओं में रहा है कि उन्होंने कहा कि कांग्रेस असल सनातन को जानती मानती है, बीजेपी उसका प्रोपेगेंडा करती है। अब देखना यह है कि लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन किस करवट अपने प्लान को बिठाता है, कौन-कौन नेता उसमें शामिल होते हैं, इस लड़ाई को कांग्रेस कैसे अब आगे ले जाती है। कैमरा मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, Jai Bharat Tv.